हम्म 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 हम्म, ये हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना। चल गया क्या? हेलो साथियों, welcome to PVRstudy. जैसा कि आप सभी को पता है कि आप इस समय बेसिक मैथ पढ़ रहे हैं। मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी। बिल्कुल सही सुना आपने, दौड़ेगी और पक्का दौड़ेगी। कमेंट आपने स्क्रीन पर देख लिया होगा, ये वो कैंडिडेट है हमारे जो बेसिक मैथ सीखना चाहते हैं। याद रखिए, मैं बार-बार बोलता हूँ कि ये क्लास बच्चों के लिए नहीं, बच्चों वालों के लिए होती है। कमेंट आप साइड में देख लीजिए। क्वेश्चन पे चलते हैं, टॉपिक पे चलते हैं। जैसा कि आपको पता है टाइम एंड वर्क इस समय चल रहा है, तो टाइम एंड वर्क में जो बेसिक लगभग चीज़ें थी काफ़ी कुछ मैंने बता दिया है। अब इसमें लगभग ज़्यादा चीज़ें कुछ बेसिक बचा नहीं है, जो बचा है वो भी मैं बता ही देता हूँ, ठीक है साथियों। आज आपका 33 नंबर क्लास है ये, टाइम एंड वर्क। देखिए साइड में लिखा है, यदि कोई नल वाई घंटे में एक टंकी को भर देता है पूरा फुल, तो उस नल द्वारा एक घंटी में, घंटी नहीं मतलब घंटे में कितना पानी निकलेगा। वैसे तो घंटे नहीं बोलते, घंटा बोलते हैं। अगर सिंगल होता है तो एक से अधिक होता है तो घंटे बोलते हैं, जैसे कि एक वचन और बहुवचन आपने पढ़ा होगा। तो जैसे इनका मतलब ये है कि एक नल है और एक क्या है, पाइप है, टंकी भी है। ये साइड में आप देखिए, ये क्या टंकी दिख रही है ना आपको? अ, ऐसे आपने देखा होगा छतों पे लगी होती है। तो क्या होता है, इसमें एक पाइप से पानी भरता है, है ना। तो टंकी 500 लीटर की लग रही है ना देखने में कि 1000 लीटर की, जितने की भी है, इसका एक लिमिट होगा कि भाई 1000 लीटर की है तो ये 10 घंटे में भर जाएगी। वैसे तो इतना टाइम नहीं लगता, फिलहाल 3 घंटे में, 2 घंटे में भर जाएगी। तो सवाल ये है कि 1 घंटे में कितना पानी निकलेगा। ये कुछ इस तरह के क्वेश्चन जब आते हैं उनको कैसे करेंगे, इसका मैं ट्रिक और शॉर्टकट आपको बता रहा हूँ और सब बताऊंगा, ध्यान से देखिए। स्क्रीन पर आपको दिख रहा है ना, लिखा है कि यदि कोई नल वाई घंटे में एक टंकी भरता है तो उस नल द्वारा 1 घंटे में कितना पानी निकलेगा। तो क्या है भैया, एक बटा वाई, ठीक है, बस बहुत ही सिंपल है। अगर वाई घंटे में कोई नल एक टंकी को भर रहा है तो एक घंटे में एक बटा वाई क्या निकलेगा, पानी निकलेगा, ठीक है, सीधी सी बात है। और सुनिए, अगर कोई नल एक घंटे में, मान लीजिए, सॉरी एक घंटे में नहीं, 5 घंटे में कोई टंकी भर रहा है, ठीक है, कितने में, 5 आवर में एक टंकी को भरता है पूरा फुल, तो ये बताओ एक घंटे में टंकी कितना भरेगी। भाई सीधी सी बात है, जैसे ये वाई घंटे में भर रहा था तो एक घंटे में एक बटा वाई, वैसे ये 5 घंटे में भर रहा है तो एक घंटे में कितना पानी निकलेगा, एक बटा पाँच, पानी नहीं वैसे एक बटा पाँच भाग भर जाएगा टंकी का, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको जो दिख रहा है पहला, इसमें बताइए क्या आंसर आएगा, जल्दी से फटाफट। उदाहरण दिख रहा है ना, बोलिए। हाँ बिल्कुल, परवीन कुमार सही, करेक्ट।
बी नंबर ऑप्शन सही है। अगला देखिए नेक्स्ट, इसमें जवाब दीजिए। कह रहा है कि 200 लीटर की एक टंकी भरने में एक नल को चार घंटे लगता है, तो ये बताओ एक घंटे में कितना लीटर पानी भर जाएगा? फट से बताओ भाई। देखो बेसिक सीखना ना ज़ीरो लेवल से, तो इसलिए मैं कोई हाई फाई क्वेश्चन नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको सिखा रहा हूँ। देखो सिंपल सा है, अभी ट्रिक आपने क्या देखा कि भैया बाबू अगर कोई टंकी वाई घंटे में अगर भर रही है, वाई घंटे में फुल हो जा रही, तो एक घंटे में जो पानी निकलेगा वो एक बटा वाई होगा। बहुत सीधी सी बात है। तो वैसे ये कह रहा है कि 200 लीटर की टंकी को भरने में नल को चार घंटे लगते हैं, यानी इनका सिंपल सा मतलब ये है कि चार घंटे में वो टंकी कितना पानी निकाल रही, 200 लीटर। ठीक है, सीधी सी बात है। चार घंटे में 200 लीटर पानी निकल रहा है, तो एक घंटे में कितना पानी निकलेगा, सीधी सी बात है, आप लिख लीजिए ऐसे। चूंकि चार घंटे में नल से पानी निकलता बराबर 200 लीटर, इसलिए एक घंटे में, वैसे घंटे नहीं लिख, घंटा लिखेंगे, ठीक है, आवर, आवर्स नहीं, एक घंटा में नल से पानी निकलेगा बराबर कितना, दो सौ बटा चार, चार से भाग कर दीजिए, चार पाँच छः बीस, जीरो, यानी पचास लीटर। ऑप्शन कौन सा सही होगा? शालिनी बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, option number C number correct है। ठीक है, अगला उदाहरण का जवाब फटाफट दीजिए। इसमें देखिए नीचे टू ए और टू बी क्वेश्चन है, अगर आप ध्यान दीजिए, लिखा है ना, कह रहा है कि घंटे में कितना पानी भरेगा। इसमें थोड़ा लग रहा है इन्होंने मिटा दिया, तो इसका जवाब ये था कि तीन घंटे में कितना लीटर पानी भरेगा, जल्दी बताओ भाई। एक दो सौ लीटर की टंकी है, उसको पूरा फुल भरने में चार घंटे लगते हैं, तो तीन घंटे में कितना पानी निकलेगा? कमेंट करके बताओ, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, कमेंट नहीं पढ़ूँगा किसी का, मैं नाम नहीं बोलूँगा आज, नाम के चक्कर में न रहो अगर पढ़ना है तो। ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। अगला सवाल कह रहा है कि नौ घंटे में कितना पानी निकलेगा फिर उस नल से, बताइए। जो नल 200 लीटर की टंकी को चार घंटे में भर रहा है, वो नौ घंटे में कितना पानी फेंक देगा? पूनम सिंह करेक्ट, बिल्कुल ठीक है। नौ घंटे में कितना भाई, एक घंटे में पचास लीटर निकाल रहा है पानी, तो नौ घंटे में चार सौ पचास लीटर, यानी वो टंकी दो बार भर जाएगी। अगला टाइप नंबर नेक्स्ट देखिए, इस टाइप के आपने सारे कर लिए, बहुत ईमानदारी से देखिए, आप सीख रहे हैं समय और कार्य, टाइम एंड वर्क पढ़ रहे हैं आप बिल्कुल जीरो लेवल से। जब ये सब आप सीख जाएँगे तो हम आपको थोड़ा हाई लेवल में ले चलेंगे, जो परीक्षाओं में आते हैं, जैसे एसएससी वगैरह में, यूपीएससी, यूपीएसआई, मतलब बहुत सारी परीक्षाओं के मैथमेटिक्स हम आपको पढ़ाते हैं, ठीक है। ये सब के लिए होता है क्योंकि बेसिक भाई सब में वही होता है। चलिए, कह रहा है कि यदि ए किसी कार्य को एक्स दिन में तथा बी उसी कार्य को वाई दिन में करता है, यहाँ पर भी लिखा है, थोड़ा सा ध्यान देना, तो जहाँ पर यहाँ पर भी लिखा है, टाइपिंग की मिस्टेक है, वहाँ पर भी नहीं बल्कि बी होगा, ठीक है।
ए किसी कार्य को एक्स दिन में तथा बी किसी कार्य को वाई दिन में करता है, तो दोनों मिलकर अगर कार्य करेंगे तो कुल समय X Y upon X plus Y लगेगा। भाई सीधी सी बात है, मान लीजिए घर में बच्चों का कपड़ा धुलना है, अब अगर मैडम जी धुल रही हैं अकेले तो तीन दिन लग गया धुलते धुलते। अब पतिदेव जी आ गए ऑफिस से बढ़िया ठाट बाट जमा के, अब बोलिए सुनो अजी सुनते हो, मैं अकेले ही धुलूँगी, कहा आके चलो लगो, उनको भी लगा लिए। अब बताओ कितना टाइम लगेगा, काम जल्दी हो जाएगा ना? बस सिंपल सा है, जैसे कि आप देख रहे हो, एक एग्जांपल आपके सामने है, दिख रहा है ना स्क्रीन पर। कह रहा कि प्रदीप दस दिन में, मतलब एक किताब को प्रदीप दस दिन में तथा सुरेश बारह दिन में पढ़ता है, तो दोनों मिलकर अगर किताब एक साथ पढ़े तो कितने दिन में पढ़ लेंगे? जवाब दीजिए फटाफट जल्दी से। एनीवन, कोई भी? हाँ मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, मैं फ़ोन में ये देख रहा हूँ, ये सबका देख रहा हूँ, ठीक है। Lavkush Kumar, very good very good, ठीक है, ओके, ठीक है। आइए मैं तरीका बता देता हूँ। देखो भाई बाबू यहाँ पे समझो, ये इसका जो तरीका होता है shortcut X Y upon X plus Y, ये आपने देखा। यहाँ पर यक्स और वाई क्या है जानते हो? यदि किसी कार्य को एक्स दिन में तथा बी जो है उसे वाई दिन में करता है, ये दोनों समय को प्रदर्शित कर रहे हैं एक्स और वाई, ठीक है। तो उसी तरह से जैसे क्वेश्चन में है कि प्रदीप एक किताब को दस दिन में और सुरेश बारह दिन में पढ़ता है, तो दस जो है एक्स का मान हो गया, बारह हो गया वाई का मान, ठीक है। तो ये दस गुणे बारह बटे ये दस धन बारह, ये होगा भैया। तो बाबू ये आपका हो जाएगा दस गुणा बारह और ये हो जाएगा आपका बाईस, ठीक है। तो इन्हें आप क्या करोगे, भाग दोगे। जब इन्हें आप भाग दोगे दो से तो दो पंचे दस और दो ग्यारह आ जाएगा, ये साठ बटा ग्यारह। इन्हें जब आप भाग करोगे तो आपको पता है कितना जाएगा, ग्यारह पंचे ग्यारह पंचे पचपन, फिर घटाने पे पाँच आएगा, पचास बन जाएगा। हम्म बोलो तो ग्यारह चौक चौवालीस, यानी फाइव पॉइंट फोर दिन आ रहा है, मतलब लगभग पाँच दिन, क्योंकि देखो जो आंसर है ऑप्शन वो लगभग में है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, है ना। किसी को नहीं समझ में आया बिल्कुल बताओ, कमेंट करो, टेंशन मतलब एक प्रकार से, ठीक है। एक अभी पॉइंट का आपको टेंशन नहीं लेना है। बहुत से छात्रों के कमेंट हमारे पास आते हैं, वो सब सीख रहे हैं। अब इन्हीं का कमेंट आप देख लीजिए स्क्रीन पर, मैंने मोटिवेट करने के लिए आपको दिखाया। देखो कह रहे हैं कि मैं हाउस वाइफ हूँ, बहुत लंबा समय मेरा बीत चुका है कि स्टडी छूट चुका है, पढ़ाई छूट चुकी है, लेकिन फिर भी आपका चैनल देख करके मैं रिकवर कर लूँगी, मेरी उम्मीद जगी है। बिल्कुल ऐसे ही एक नहीं लाखों कैंडिडेट हैं जिनकी उम्मीद जगी है, मैं सब दिखा नहीं सकता यहाँ पे। आगे देखिए, इसको भी ऐसे करेंगे, देखिए समझिए। कह रहा कि यदि प्रिया एक चटाई को पंद्रह दिन में तथा शिल्पी उसी चटाई को बीस दिन में बुन सकती है तो प्रिया और शिल्पी अगर दोनों टूट पड़े तो बताओ चटाई कितना दिन में बुन डालेंगी भाई? बुनना का मतलब बनाना उसे, सिल रही, ठीक है एक प्रकार से। चलो बताओ। देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पर यक्स वाई टाइम को प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर टाइम दिया है पंद्रह दिन और बीस दिन, तो सीधी सी बात है इस पे पंद्रह रखो, एक पे एक पे बीस रखो, इसको भी इसी में साइड में हल कर लो लगे हाथ। तो पंद्रह कूड़ा ये बीस, ठीक है भैया, नीचे पंद्रह धन बीस, पंद्रह बीस करोगे बाबू हो जाएगा पैंतीस। सीधी सी बात है, बीस दस तीन, बीस दस तीस पाँच पैंतीस, इनको आप हल कर लोगे, पाँच तीन पंद्रह, पाँच सते पैंतीस। अब ये कटेगा नहीं, तीन दूना छः, ये साठ बटा सात, सात से आप भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा जानते हो? सात नवाई तिरसठ ज़्यादा हो जाएगा, सात अठे छप्पन, क्यों सही जा रहा है ना? सात अठे छप्पन घटाने पर चार आया, आ, हो जाएगा जीरो, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, पाँच बार जाएगा लगभग, यानी एट पॉइंट फाइव आ रहा है। अगर इसमें ऑप्शन दिया गया है जो आप ध्यान दो, लगभग में दिया है ना, तो ये एट पॉइंट फाइव दिन का मतलब साढ़े आठ दिन, तो इसे लगभग नौ दिन हम लिख सकते हैं, ठीक है। छः दिन तो लिख नहीं सकते हैं, सात दिन भी नहीं लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि सात जो है बहुत पीछे हो जाएगा, नौ दिन लगभग में है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। याद रखना, इस तरह के अगर कंपटीशन में क्वेश्चन आते हैं किसी परीक्षा में लगभग वाले, तो आप साढ़े आठ को नौ अगर ऑप्शन में है तो लगा सकते हैं। अगर आठ होगा तो और अच्छा है, जितना भी इसके करीब होगा वही सही है, ठीक है। तो इसमें नौ सबसे ज़्यादा करीब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी में अगला टाइप, मतलब इसी टाइप में बताइए, इसको खुद से करोगे, मैं नहीं बताऊंगा इसे, ठीक है। जल्दी से पूरा स्क्रीन देखिए और चलिए आगे बढ़िए। ट्रिक और सिस्टम मैं आपको समझा चुका हूँ। चलो भाई बाबू फटाफट आगे बढ़ो, चलो। एक सॉरी, यदि मोहन एक दीवार सात दिन में तैयार करता है तथा पंकज उसी दीवार को बनाने में नौ दिन लेता है, तो दोनों मिलकर अगर दीवार बनाएं तो कितना टाइम लगेगा? इसका जवाब का इंतजार रहेगा, आप कमेंट जरूर करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़िए। देखो कोशिश करते रहो, बिल्कुल फटाफट, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो। एक बात याद रखना, आप ये वीडियो बाबू रात में प्रत्येक संडे को, वैसे संडे तो मुझे नहीं लगता सही कम रहेगा, संडे को आपका बातचीत का प्रोग्राम रहता है, मैं इसे आपको प्रत्येक सैटरडे को दे दूं क्या? सैटरडे सही रहेगा संडे? बोलो कमेंट करके बताओ कौन सा टाइम सही रहेगा। वैसे मैं बातचीत का प्रोग्राम रखूंगा रविवार को, प्रत्येक सैटरडे अभी आपको वीडियो मिलेगा, ठीक है, प्रत्येक सैटरडे, एवरी सैटरडे अब ये वीडियो मिलेगा रात नौ बजे, सिर्फ एक वीडियो सप्ताह में मिलेगा इसका।
एक चीज़ और, आप PVRstudy ऐप में अगर ज्वाइन कर लें तो आपको डेली इस तरह के दो तीन वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन यूट्यूब पर हम आपको एक वीडियो देंगे पक्का है, क्योंकि बहुत व्यस्तता चल रही है आजकल। बढ़ाऊंगा फिर आगे बढ़ाऊंगा। चलो नेक्स्ट, इसमें अगला टाइप देखिए, अगला टाइप देखिए, टाइप हो चुके हैं सब। क्या कहता है देखिए, यदि ए और बी किसी काम को एम दिन में, मतलब ऐसे समझो कि उसमें था जो कुछ अलग तरह का था, इसमें कुछ अलग कहानी है। उसमें अब तक आपने देखा कि वो जो है काम को अकेले अकेले कर रहे थे, तो जब दोनों मिल करके करेंगे तो कितना समय लगेगा ये ज्ञात करना था। इसमें कुछ अलग कहानी है। इसमें सीन क्या है देखो, कह रहा है कि यदि ए और बी किसी काम को एम दिन में करता है, तब आ, ए उस काम को एन दिन में करता है, तो बी अकेले काम को कितना दिन में करेगा। यानी उसमें था दोनों अलग अलग कर रहे थे, अगर मिल जाते थे तो काम कितना समय में हो जाएगा ये निकालना था। इसमें कह रहा है कि दोनों मिल करके फलाने दिन में कर रहे हैं और जो छोटकौआ है वो इतना दिन में कर जाएगा, तो बताओ बड़कौआ कितना दिन में करेगा। इसके लिए ये आपका लिए ट्रिक है, जो आप ट्रिक समझिए या तरीका कुछ भी समझिए। यम इंटू एन क्या है, M into N upon M minus N, ठीक है। इसे एन माइनस यम करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वैसे निगेटिव में नहीं होता है कभी भी दिन। हाँ, क्वेश्चन आपके सामने है, जवाब दीजिए। क्या कह रहा है, कह रहा है कि यदि पारुल और मोहिनी एक काम को बारह दिन में समाप्त करते हैं, समझना फिर से, दो लोग हैं काम करने वाले, दो, पारुल और मोहिनी एक कार्य को बारह दिन में समाप्त करती हैं, मोहिनी अकेले उस काम को तीस दिन में समाप्त करती है, तो बताओ पारुल अकेले लगेगी तो उस काम को कितना दिन में खा जाएगी? क्या समझे, कितने दिन में खत्म कर जाएगी? भाई सीधी सी बात है, दोनों मिल करके अगर काम कर रही तो बारह दिन लग रहा है, अगर वो बेचारी अकेले कर रही तो तीस दिन लग रहा है। भाई दो दिन का काम अगर कोई दो लोग लग गए तो जल्दी हो जाएगा, नहीं टाइम ज़्यादा लगेगा। तो कह रहे दूसरी वाली जो है गर्ल्स वो कितना समय में पूरा काम कर ले जाएगी। तो इसके लिए ऊपर जो तरीका है इसको लगाओ फटाफट और बताओ कमेंट करके। बहुत सही रोहित, बीस दिन, बिल्कुल सही जवाब इसका है बीस दिन में। कितने दिन में? बीस दिन में। चलो मान रखो, कैसे बीस दिन आएगा करके तो दिखाएं। आइए, यहाँ यम और यन जो है वो दिन को प्रदर्शित करते हैं। यम कह रहा है कि इसमें दो दिन दिया गया, एक बारह दिन और एक तीस दिन ना, तो यम इंटू यन अपान यन माइनस यम, यही तो है ना। तो इसको गुणा करोगे तो बारह तिहाई छत्तीस, तीन सौ साठ, इसको घटाओगे अठारह आएगा, ये अठारह दूना छत्तीस बराबर ट्वेंटी डे। कितना दिन आएगा बाबू? बीस दिन। यानी पारुल उससे ज़्यादा खतरनाक है, जहाँ तीस दिन में कर रही थी वहाँ अकेले बीस दिन में कर जाएगी पूरा काम। बहुत एक्सपर्ट है ये। चलो भाई अगला नेक्स्ट क्वेश्चन जवाब दीजिए फटाफट। कोशिश करते रहिए बच्चा। देखो बाबू कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, मैं कमेंट सबका रिप्लाई करता हूँ बाद में, जब तक पढ़ाता हूँ तब तक नहीं, क्योंकि अगर मैं पढ़ाऊंगा तो कमेंट देखूंगा तो हो नहीं पाएगा, दिमाग बंद जाता है। चलो करा यदि रवि और वंदना कोई कार्य बीस दिन में करते हैं तथा रवि उस काम को अकेले पच्चीस दिन में कर लेता है तो वंदना अकेले काम को कितना समय में करेगी? कहते हैं ना आजकल लड़कियाँ किसी काम में पीछे नहीं है, चाहे वो गंदा काम हो चाहे वो अच्छा काम हो, बुरा नहीं मानिएगा। बहुत सारे न्यूज़ में देखिए, समाचार में, टीवी पर फेमस हो जाते हैं कुछ ऐसा करके, है ना? कर ऐसा कुछ कमाल कि तेरा हो जाऊँ। बड़ा गंदा गाता है भाई, बंद कर दे, चला आगे बढ़ो। देखिए इसका आंसर होगा 110 दिन। बहुत अच्छा, वेरी गुड। कितना? 110 दिन। करके बताइएगा, ठीक है? जैसे ये तरीका वैसे करेंगे आप लोग। आगे बढ़े। हम्म, मतलब 25 दिन में कर रहा था, ये तो बड़ा धीमे धीमे काम करती भाई। आप लोग को समझ में आ रहा ना? कमेंट करके बोलते रहो फटाफट, मैं कमेंट सबका देख रहा हूँ, पढ़ भले नहीं रहा हूँ। चलो अगला क्वेश्चन है, यदि सुमित और रमेश एक दीवार को 12 दिन में बनाते हैं, सुमित और रमेश एक दीवार को कितने दिन में? 12 दिन में बनाते हैं, तो अकेला रमेश उस दीवार को 28 दिन में पूरा बना लेता है, तो बताओ सुमित उस दीवार को बनाने में कितना समय लेगा? भाई सीधी सी बात है, सुमित उस दीवार को बनाने में कितना समय लेगा? अभी मैंने आपको तरीका बताया, आपको यम इंटू यन अपान यन माइनस यम लगाना है, जहाँ यम और यन वो टाइम दिया गया है जितने में काम हो रहा है। पहला यम वो समय है जो दोनों मिलके कर रहे हैं और यन वो समय है जो एक बंदा अकेले कर रहा है। तो इसमें बारह और अट्ठाईस दिन है, तो ऊपर क्या हो जाएगा, बारह दिन गुणा अट्ठाईस दिन, और ये हो जाएगा आपका अट्ठाईस माइनस बारह दिन। तो भाई साहब बारह गुणे अट्ठाईस हो जाएगा चाचा, घटाओगे सोलह आएगा बाबू। इनको हल कर लो आप लोग फटाफट, फिर मुझे बता दो। इक्कीस दिन आएगा, कितना आएगा? बिल्कुल सही, वेरी गुड, इक्कीस दिन कितना? ट्वेंटी वन डे। कैसे? इनको गुणा कर लो, बारह अट्ठे छियानवे हासिल नौ, बारह दूना छत्तीस, सॉरी बारह दूना चौबीस और नौ, तीन तीन छः, तीन सौ छत्तीस आएगा ना। हम्म, ये घटेगा तो सोलह आएगा, सोलह से इसको काटोगे तो इक्कीस आएगा। कितना आएगा? Twenty one day. कितना आसान है ना। चलो चौथे टाइप पे आ जाओ, तीसरा टाइप डन हो चुका है। चलो भाई जल्दी करो फटाफट। आ, इस सीरीज का एक नया वीडियो प्रत्येक शनिवार को आएगा रात नौ बजे। अब याद रखना, प्रत्येक शनिवार को, रोज नहीं आएगा। ये सीरीज का वीडियो प्रत्येक शनिवार को रात नौ बजे आएगा। अगर आप इसे रोज पढ़ना चाहते हैं तो PVRstudy ऐप में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। हमारी कोशिश है यूट्यूब पे भी हम आपको पूरा देंगे, लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा क्योंकि मुझे बहुत काम करना पड़ता है इसके पीछे, ठीक है। हाँ, जैसा भी आप चाहें, चाहें तो प्रत्येक सैटरडे को वेट करें, हम आपको एक बेहतरीन वीडियो देंगे इसमें का, मस्त एकदम एक एक घंटे का, आधे आधे घंटे का, एकदम काफ़ी कुछ पढ़ जाओगे एक वीडियो में। लेकिन कंडीशन है, निवेदन है कि वीडियो आप कोई डाउनलोड नहीं करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे अगर तो मैं डेली इस सीरीज का एक वीडियो लाऊंगा, हर दिन लाऊंगा, लेकिन आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चौबीस घंटे में कम से कम पाँच हज़ार व्यूज तो आना चाहिए मिनिमम, पाँच हज़ार बस चौबीस घंटे में। यानी आज वीडियो अगर आया रात में नौ बजे तो अगले रात नौ बजे तक पाँच हज़ार हो जाना चाहिए। नेक्स्ट टाइप देखिए, कह रहा है कि यदि ए बी और सी किसी काम को क्रमशः एम एन और पी दिनों में पूरा करते हैं तो तीनों अगर मिल जाए तो उस काम को कितना जल्दी कर लेंगे। इसका उदाहरण नीचे देखिए लिखा है। कह रहा है कि यदि आठ दिन में ए और बी उसी काम को सोलह दिन में तथा सी उसी काम को बारह दिन में समाप्त कर सकता है तो तीनों मिलकर काम करें तो ये कितने दिन में कर जाएँगे। भाई कहने का मतलब ये है कि ए एक व्यक्ति है जो कोई काम को आठ दिन में कर रहा है और बी उसी काम में सोलह दिन लगा रहा है और सी उसी काम को मात्र बारह दिन में कर जा रहा है। तो अगर तीनों मिल जाएँ एक साथ करें तो कितने दिन में कर जाएँगे? लगभग चार दिन में कर लेंगे, लगभग पाँच दिन में, लगभग सात दिन, लगभग दो दिन। जवाब दीजिए फटाफट। वेरी गुड, बहुत अच्छे। Anjali Kumari, correct. A number सही है, लगभग चार दिन में, यानी थ्री पॉइंट सिक्स समथिंग आएगा, चार दिन लगभग आएगा। ठीक है, देखिए इसमें ट्रिक ये लगाते हैं, कौन सा? इसमें ये ट्रिक लगाते हैं M into N into P. ठीक है, नीचे क्या लगाएँगे? नीचे लगाएँगे M N M N plus N, उसके बाद आपका दूसरा वाला पी और प्लस पी एम, ये ट्रिक लगाते हैं। ठीक है, यहाँ पर ये सभी एम एन पी जो भी है ये टाइम है, ओनली ओनली समय को प्रदर्शित करता है। ठीक है, तो जितना भी समय लिया लग रहा है वही सारे आपको यहाँ पे रखने हैं। जैसे पहला कह रहा था कि आठ दिन में करता है, दूसर का सोलह, तीसर का बारह, यही था ना। तो यम का मान क्या है आठ, एन का मान क्या है सोलह, क्यों भाई यही तो था ना बाबू? हाँ, एनी डाउट? नहीं ना। फिर प्लस एन का मान सोलह और पी का मान लास्ट में जो था एकदम बारह ना, यही तो था। और आगे पी एम, पी किसका मान था? एकदम लास्ट वाला यानी बारह, और एम मतलब आठ। ठीक है, इनको सारे मान जो भी दिए गए हल कर लीजिए, आप बड़े आसानी से हल कर लेंगे। मैं तरीका बता देता हूँ सिंपल सा। देखो बाबू भैया, सबसे पहले आप इनमें आठ कॉमन ले लोगे ऊपर नीचे, तो आठ कॉमन लोगे ऊपर तो ये सोलह गुणे बारह बचेगा, नीचे भी इसमें आठ कॉमन ले लोगे तो इसमें ये सोलह, भाई सीधी सी बात है इसमें आठ कॉमन ले लिया सोलह बचा, प्लस इसमें से आठ कॉमन ले लिया तो दो गुणे बारह बचा, इसमें से आठ कॉमन ले लिया तो केवल बारह बचा, आठ से आठ कट गया, ये सीधे सीधे सब कट जाएगा अभी देखना। ऊपर देखिए ये दो है, अब चौबीस है, ये सोलह है, ये बारह है, इसमें भी कॉमन हो सकता है, इसमें आप चाहो तो चार कॉमन ले लो ऊपर में भी, तो ऊपर चार गुणे बारह बचेगा, नीचे चार कॉमन ले लोगे तो भाई साहब यहाँ चार बचेगा बाबू, और प्लस इसमें भी चार कॉमन ले लोगे तो पता है कितना बचेगा, एक बार करके देखो फिर मुझे बताओ, छः बचेगा ना, उसमें कितना बचेगा तीन।
इसका करेक्ट आंसर आएगा लगभग चार दिन। कितना आएगा? लगभग चार दिन। देखो कैसे, वैसे तो मैं इसको कर रहा था, आप देख रहे थे ना, हम्म, चार इसमें कॉमन ले लोगे तो कितना आएगा भाई? सीधी सी बात है, जो बच रहा था इसमें चार कॉमन ले लोगे चार बचेगा, इसमें चार कॉमन ले लोगे तो ये तीन से भाग करोगे चार आएगा, चार दूना आठ, हाँ, और फिर प्लस इसमें तीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा? तीन। आ, इनको आप करके देखो, ये चार से चार कट जाएगा। अब इसमें अभी कुछ और भी कॉमन हो सकता है क्या? नहीं ना, ये आठ चार बारह, बारह तीन पंद्रह। एक बार देखो कुछ गड़बड़ हो रहा है कैलकुलेशन क्या, जल्दी देखो तो। नहीं, गड़बड़ थोड़ा सा हो रहा है, बाकी सब सही है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो भैया, अगर इसमें चार कॉमन ले लोगे तो ये चौबीस था ना, चौबीस में चार से भाग करोगे छः आएगा बाबू, कितना आएगा? छः आएगा बस, बाकी सब सही है। ये छः चार दस तीन तेरह, ये हो जाएगा फोर्टी एट अपान थर्टीन। इन्हें भाग करोगे जब आप तो थ्री पॉइंट सिक्स नाइन लगभग समथिंग आएगा, जिसे हम चार के लगभग लिख सकते हैं, ठीक है। हमें लगभग में आंसर देना है तो चार दिन लगभग इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनी डाउट किसी को? नहीं ना? तो ये चौथा जो सॉरी चौथा टाइप का था पहला क्वेश्चन। इसमें का अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और जवाब दीजिए। चलिए, कह रहा कि यदि श्वेता एक काम को नौ दिन में और पूनम उसी काम को छः दिन में तथा पूजा उसी काम को बारह दिन में पूरा करती है तो तीनों मिलकर आ, कितना समय लेंगे इस काम को पूरा करने में? बताओ, जवाब दो फटाफट। एनीवन, कोई भी? सोनाली, अनुराग कश्यप, बहुत अच्छे, वेरी गुड, ठीक है। जो बच्चे कोशिश कर रहे हैं बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़े फिर। अब मस्त है, सब कुछ बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं किसी को ना। चलिए ठीक है, आ, इसका आंसर तीन दिन लगभग। कितना? लगभग तीन दिन। बहुत अच्छा है, सिंपल सा है, आप लोग नहीं कर पाना तो मुझे कमेंट करके बता देना। भाई सीधी सी बात है, यहाँ पर आप मान रख दो, नौ मान रख दो, एक पे नौ, एक पे छः, एक पे बारह, नौ छः और बारह आपको यूज करना है। मैं इसमें रख के दिखा दूँ तो नौ गुणे छः गुणा बारह, और ऐसे नीचे भी आप रख लोगे एम एन एन पी और पी एम जैसे इसको करा था, ऐसे रख लो, बस हो जाएगा। तीन दिन लगभग आएगा, क्योंकि ये भाग करने पे टू पॉइंट सेवन सिक्स लगभग आ रहा है, है ना। किसी को कोई डाउट तो बता दो। तो भैया इससे टॉपिक क्वेश्चन के साथ बेसिक में जितना यूट्यूब पे पढ़ाना था उतना खत्म होता है, ठीक है, समझ गए ना। इसके आगे अभी आपको डिटेल में अगर और भी पढ़ना है तो आप PVRstudy ऐप में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, फिर आपको डिटेल में और इकट्ठा सारे कोर्स मिल जाएंगे। देखिए एक बात और बता दें, यूट्यूब पर और ऐप की हमारी क्लास में सिर्फ इतना अंतर होता है कि यूट्यूब पे क्लासें देखने में कुछ समय ज़्यादा लगता है अधिकतम, क्योंकि हम वीडियो आपको सप्ताह में या दस दिन में दे पाते हैं यूट्यूब पे, जो सीरीज आगे चलती हैं बड़ी वाली। बाकी ऐप के अंदर आपको इकट्ठा पूरा मिल जाता है, जैसे 300-500 वीडियो का सीरीज हम आपको इकट्ठा दे दिया एप्लीकेशन में, तो आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है, खोजना नहीं है। खोजने वाला टाइम आपको बचता है, ठीक है। डाउट वगैरह पूछना तुरंत आप फटाफट डाउट पूछिए अपने, सारे क्वेश्चन सब कुछ क्लियर करते जाइए अगर आप ऐप में एक मेंबर बन गए हैं, सब्सक्राइब कर लिए हैं ऐप में, ठीक है। कैसे करना है, क्या करते हैं, नीचे नंबर चल रहा है उन पर कॉन्टैक्ट करिए। फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you.
चलते चलते एक बार फिर से बता दें, इस सीरीज़ का अब प्रत्येक सैटरडे, प्रत्येक शनिवार को रात नौ बजे एक वीडियो आएगा। इस सीरीज़ का एक वीडियो प्रत्येक शनिवार रात नौ बजे आएगा, ठीक है। बहुत बहुत thank you. Video को शेयर जरूर करना बाबू, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं। अगर आप PVRstudy को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें जिससे अपडेट रहें।